Hello friends, welcome to my channel Z.A garden. और फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब और क्या हो रहा है आपकी गार्डनिंग में? फ्रेंड्स फ्रेंड्स आपके साथ एक छोटा सा वीडियो शेयर कर रही हूँ आज। देखिए, कुछ बनाने जा रही हूँ, कुछ अपनी क्रिएटिविटी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, आप लोग बने रहिए शुरू से आखिर तक हमारे वीडियो में और आपको कुछ सीखने को मिलेगा। और शुरू से आखिर तक देखेंगे तो आपको अच्छी जानकारी मिलेगी और अधूरी जानकारी नहीं होगी, जिससे आप लोगों को कुछ अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जेड प्लांट है। जेड प्लांट जो कि बहुत ही अच्छा प्लांट माना जाता है, बहुत अच्छा एक ऐसा प्लांट है जो फुल सनलाइट में चलने वाला प्लांट होता है। फ्रेंड्स, इसकी जो स्टेम्स होती हैं वो बहुत लचकदार और लचीली होती हैं। इसको आप किसी भी शेप में मोड़ सकते हैं, ये टूटती नहीं है, ये मुड़ जाती है लेकिन टूटती नहीं है, ये ये बहुत लचक होती है। तो आज मैं इससे एक topiary बनाने जा रही हूँ जेड प्लांट से। तो एक topiary बनाकर आपको दिखाऊंगी। एक Peacock की topiary मैं बनाने जा रही हूँ जा रही हूँ वही शेयर करूँगी आपके साथ। फ्रेंड, इसके लिए देखिए मैंने कुछ एल्यूमिनियम का ये तार लिया है जो हाथ से मोड़ने से मुड़ जाता है। सीज़र ली है, कुछ धागा लिया है मैंने, जूट रोप ली है और ये सब चीज़ों को मैं यूज़ करूँगी। तो देखिए इस तार को, जो एल्यूमिनियम का तार था, इसको मैंने जो है काट के एक Peacock की गर्दन जो होती है, जो जो इसका सिर होता है और गर्दन होती है, उसका मैंने शेप तैयार कर लिया है। आप लोग देख सकते हैं इस तरह से हाथ से मोड़ के मैंने ये शेप तैयार किया है। और आप देखते रहिए किस तरह से मैं ये topiary बना रही हूँ, मोर बना रही हूँ। मैं Peacock की एक topiary, बहुत खूबसूरत सी topiary तैयार कर रही हूँ। आप लोग देखिए इसको। देखिए मैंने मिट्टी में इंसर्ट कर दिया है तार को, अच्छा खासा मैंने अंदर इसको दबा दिया है मिट्टी में, ताकि ये बाहर ना निकल सके और अच्छी तरीके से मजबूती से इसके अंदर दबा रहे ये। और ये देखिए, ये इसका आधा पार्ट जो है, जो छोटा वाला पार्ट जो है, वो मैं इस तार के साथ में इंसर्ट कर रही हूँ, तार के साथ में धागे से बांध रही हूँ मैं। ये देखिए, ये मैं मोर की गर्दन तैयार कर रही हूँ। मोर का जो फेस, जो सर होता है, जो गर्दन होती है, वो तैयार कर रही हूँ इस तरह से। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से इसको जो इस तार के साथ में तार को अंदर करके छुपा देना है थोड़ा, और जिससे तार जो है सामने से नज़र ना आए। तार अगर दिखेगा तो अच्छा नहीं लगेगा। तो इस तरीके से आप इसको ऐसे बांध दें, ऊपर से जो ये जेड प्लांट की जो स्टेम्स हैं इनको लपेट दें और ऊपर से धागे से बांधते चले जाएं। तो इस तरह से फ्रेंड ये मोर की गर्दन तैयार हो रही है। मोर का जो फेस होता है, जो गर्दन होती है, वो पार्ट मैं तैयार कर रही हूँ इस तरह से। देखिए इसको मैंने इस तार पर, जो एल्यूमिनियम का तार मैंने शेप बनाकर इसमें पॉट में लगाया था, उस पर मैं इस तरह से देखिए बांध दे रही हूँ उसको। अब ये गर्दन तैयार हो गई। अब ये पीछे का हिस्सा जो इसका होता है, जो पंख वाला हिस्सा होता है, वो जो इसका इस प्लांट का जो बड़ा हिस्सा था, बड़ा पार्ट था, उसको मैंने आधा आधा करके जो है उसके मोर के जो पंख होते हैं उनका शेप देने की कोशिश की है। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से मैं यहाँ पर से पहले बाँध दे रही हूँ उसको, ताकि ये भी स्टार्टिंग में जो हिस्सा है वो पतला रहे थोड़ा और पीछे का हिस्सा चौड़ा रहे, फैला हुआ रहे, जैसे मोर के पंख होते हैं उस तरह से रहना चाहिए, उस तरह से शेप दिखना चाहिए। मोर के पंख जैसे होते हैं, फैले फैले से लंबे से पंख होते हैं, उस तरह से ये शेप नज़र आए। तो ये देखिए दो तीन जगह पर मैंने इसलिए इसको बांध दिया है ताकि इसका शेप ख़राब ना हो और ये शेप में रहे। और जो ये स्टेम्स बाहर को निकली हुई हैं इनको कट कर देंगे। और ये अभी थोड़ी इसकी ग्रोथ और अच्छी जब हो जाएगी फ्रेंड, तो ये गर्दन जो दिखा रही हूँ मैं इसकी, इसका शेप बहुत अच्छा हो जाएगा, थोड़ी मोटी हो जाएगी और इसमें मैं फिर से कटिंग करके सही से इसका शेप दे दूँगी जब इसकी, इसमें ग्रोथ आ जाएगी। क्योंकि आगे की जो आधी मैंने अलग की थी, ये पार्ट अलग किया था गर्दन बनाने के लिए, वहाँ पर बहुत लंबी और बहुत अच्छी स्टेम्स नहीं थी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मोर का बिल्कुल शेप रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं इसका सर है और पीछे का जो पार्ट है वो इसका जो पंख वाला पार्ट होता है, जो इसकी बॉडी होती है वो है। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से मैंने मोर तैयार कर लिया है। <clears throat> आप लोगों को अच्छा लगे अगर तो प्लीज़ आप लोग भी अपने घर में आपके पास जेड प्लांट्स हैं उनको बना सकते हैं, क्योंकि जेड प्लांट्स एक ऐसा प्लांट होता है जिसकी स्टेम्स बहुत लचीली लचकदार होती हैं, उनको कैसे भी शेप में आप मोड़ सकते हैं। किसी और प्लांट को आप लोग मोड़ नहीं सकते हैं इस तरह से। इसको आप मोड़ सकते हैं, कैसे भी शेप में मोड़ सकते हैं, किसी भी तरह की topiary आप इससे तैयार कर सकते हैं जेड प्लांट से। जेड प्लांट बहुत अच्छा प्लांट है, इसकी topiary बहुत आसानी से और बहुत खूबसूरत, बहुत अच्छी बन जाती है फ्रेंड। तो ये देखिए, ये हमारी मोर शेप की topiary तैयार हो गई है। और जो कटिंग सब मैंने निकाली थी, इसमें से कटिंग करके निकाली थी और कुछ एक कटिंग मैंने और ली है, उसकी एक छोटी सी topiary मैं आपको बना के दिखा रही हूँ आज। ये मैंने एक पॉट ले लिया है, इसमें बहुत अच्छी सी मिट्टी भरी हुई है, वेल ड्रेन सॉइल है इसमें, और इसी में मैं आपको एक मोटे तने वाली एक topiary बना के दिखाऊंगी। बोनसाई शेप देने की कोशिश करूँगी मैं इसको, और आप लोग देखते रहिए कैसे बन रही है ये बोनसाई। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने जो लंबी लंबी सी स्टेम थी कटिंग की वो मैंने इकट्ठी कर ली है और नीचे की सारी पत्तियों को रिमूव कर दिया है, जितनी भी लीव्स हैं उनको रिमूव कर दिया है। इस तरह से देखिए, आप कैंची से काट दीजिए। तो ये देखिए, कुछ एक स्टेम्स जो हैं मैंने जो सीधे सीधे शेप में थी वो मैंने इकट्ठी कर ली हैं सारी, और इन सबको एक साथ इकट्ठा करके देखिए इस तरह से बराबर बराबर से करके सबको इकट्ठा कर लेना है।
ये देखिए, ये इकट्ठी हो गई और इसको जो है फ्रेंड, इसको जो है बराबर करके बिल्कुल, ये देखिए इस तरह से ये जैसे पतले पतले हम लोग लगाते हैं तो उसको मोटा होने में बहुत टाइम लगता है। जो स्टेम होती है उसको मोटा करने में बहुत टाइम लगता है, तो इस कोडेक्स वगैरह जो उसका बनता है बहुत दिनों में बन पाता है मोटा। तो इस तरह से देखिए ये हम लोग जो है धागे से इसको टाइट करके बांध लेंगे, ऐसे लपेटते चला जाएंगे धागा, तो ये सारी जितनी भी स्टेम है ये एक साथ बन जाएंगी और हमारा एक मोटे तने वाला एक हमारा पेड़ इसका जो है मतलब ट्री समझ लीजिए या बोनसाई शेप आ जाएगा इसमें, वो तैयार हो जाएगा। जब ये काफ़ी टाइम तक एक साथ बंधी रहेंगी और जब इनको हम मिट्टी में लगा देंगे तो ये जो है ये सब चिपक जाएंगी आपस में और एक मोटी सा मोटा सा एक तना तैयार हो जाएगा इसका। फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। जी देखिए, इसको मैंने इस तरह से बांध लिया है। तो एक पतली पतली स्टेम से मैंने बहुत सारी स्टेम को इकट्ठा करके बांध के एक मोटे तने वाला एक पौधा तैयार कर लिया है। और ये देखिए इस तरह से इसमें लगा देना है, लेकिन ये अभी सही से नहीं लग पा रहा है। इसमें मैंने मिट्टी को निकाल दिया बाहर और सही से गड्ढा बना लिया है अंदर और उसमें मिट्टी को भर दूंगी मैं। मैंने बहुत अच्छी वेल ड्रेन सॉइल ली है इसके लिए फ्रेंड, ताकि हमेशा ये हमारा सकुलेंट वैरायटी का एक प्लांट होता है, जेड प्लांट जो होता है, इसको हमेशा बहुत वेल ड्रेन सॉइल में लगाना चाहिए और इसकी मिट्टी में रेत की मात्रा ज़्यादा रखनी चाहिए और रेत की मात्रा ज़्यादा, मिट्टी कम और कुछ कंपोस्ट इसमें मिक्स करना चाहिए ताकि हमारा प्लांट जो अच्छे तरीके से सर्वाइव करे और पानी इसमें बिल्कुल ना रुके। फर्स्ट बार जो हम लोग वाटरिंग करेंगे वो बहुत अच्छे तरीके से करेंगे, बहुत अच्छे तरीके से भर भर के पानी दे दीजिए ताकि पानी नीचे से ड्रेन हो जाए, नीचे तक की मिट्टी जो है वो गीली हो जाए और उसके बाद ये पानी बाहर निकल जाए पॉट में से। इस तरह से पानी देना है। तो फ्रेंड, आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching friends.